नमस्ते दोस्तों, आज हम चना दाल के पराठा बनाएँगे, बिना पीसे दाल ऐसे ही बनाएँगे, बहुत टेस्टी बनते हैं। उसके लिए सबसे पहले दाल को भिगो दिया था और अच्छे से फूल चुकी है। अब एक कुकर ले लेना है, उसमें अजवाइन, जीरा, हींग डाल देना है और हरी मिर्च डाल देना है, थोड़ा सा लहसुन डाल देना है। अब थोड़ी सी अदरक डाल देना है। इस तरह से पराठा बनाएँगे तो पीसने की ज़रूरत नहीं पड़ती है दाल को। अब अच्छे से पका लेना है। अब इसमें दाल डाल देना है। ये पराठे बहुत सिंपल तरीके से बनाएँगे और बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। बस दाल को फुलाने में टाइम लगता है। अब मसाले डाल देना, जैसे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च और टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। अब अच्छे से कलहार देना है। अच्छे से मिक्स हो चुका, पानी डाल देना। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस दाल डूबनी चाहिए, इतना ही पानी डालना है। देखिए थोड़ा सा पानी ज़्यादा ही हो गया, हल्का सा और कम डालना है। बस चार सीटी लगा देना है, अच्छे से दाल पक जाती है। अब आटा सान लेना है। आटे में हमने थोड़ा सा नमक डाल दिया है, गेहूँ का आटा है और इसको थोड़ा सा गीला ही सानना है, बहुत टाइट आटा नहीं सानना है, नहीं तो पराठे अच्छे नहीं बनते हैं। नरम आटा गूँथना है। कोई भी भरवा पराठा बनाए उसमें नरम आटा ही गूँथें, तभी बढ़िया पराठा बनते हैं और भरते भी अच्छा बनता है। थोड़ा सा तेल लगा के अच्छे से मिक्स कर देना है। अब इसको ढक के रख देना है। देखिए कुकर भी अच्छे से ठंडा हो चुका है, अब खोल लेना है। देखिए दाल भी अच्छे से पक चुकी है, थोड़ा सा गीली लग रही है। इसको थोड़ी देर चढ़ा देना है गैस पे, जिससे पानी भी सूख जाएगा। इसीलिए थोड़ा सा कम पानी डालना है। थोड़ा सा ज़्यादा हो गया था पानी। अब इसको थोड़ी देर चलाते हुए सुखा देना है और दाल अच्छे से मैश कर देना है। दाल भी देखिए मैश हो चुकी है। इस तरह से बनाएंगे तो पीसने की ज़रूरत नहीं पड़ती है दाल को और अच्छे से पराठे बन जाते हैं। देखिए सूख चुका है पानी, अभी ठंडा होगा तो और सूख जाएगी दाल। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेना है और अच्छे से ठंडा कर लेना है। अब थोड़ा सा गरम मसाला मिला देना है इसमें। अभी थोड़ी सी दाल गरम है और ठंडा कर लेना है इसको।
अब थोड़ी सी धनिया पत्ती मिला देना है। अब पराठे बना लेना, उसके लिए हमने पीढ़ा ले लिया है और लोई काट लेना है। अच्छे से लोई को बढ़ा लेना है। थोड़ा सा तेल लगा के बढ़ा दिया है लोई को। अब इसमें मसाला भर लेना है। धनिया हमने मिला दिया था। धनिया हो तो ज़रूर डालें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है पराठे में। अब परथन लगा के बेल लेना है। बढ़िया सा बेल लेना है, इस तरह से बनाएँगे तो देखिए पराठा फटा नहीं है, बढ़िया सा बेल जाता है। अब इसको सेक लेना है। अब इसको पलट देना है। अब घी लगा देना है। तेल भी लगा सकते हैं। सरसों के तेल में बहुत अच्छे पराठे बनते हैं। कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं जो भी खाते हैं। बढ़िया दोनों तरफ़ से सेक लेना है। ये पराठे बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं और खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। इनके साथ कद्दू की सब्ज़ी या फिर घुइयाँ की सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है या फिर अचार के साथ सर्व कर सकते हैं, दही के साथ में। ये पराठे खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। हेल्दी भी होते हैं। देखिए कितने अच्छे से फूल रहा है पराठा। ऐसे ही सारे पराठा सेंक लेना है। बढ़िया से दोनों तरफ़ से सेंक लेना है। देखिए कितना अच्छा पराठा सेक चुका है, इसको भी निकाल लेना है। ऐसे ही सारे पराठा सेंक लिया है। गरम गरम खाइए, बहुत टेस्टी पराठे लगते हैं। जब भी खाना हो गरम गरम सेंक लीजिए पराठे। अब कद्दू की सब्ज़ी के साथ सर्व किया है इसको। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है कद्दू की सब्ज़ी के साथ में। और दही भी रख दिया है। आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको अपना कीमती समय।